नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नीति आयोग की डेल्टा रैंकिंग में रांची देश में सबसे तेजी से विकास करने वाला आकांक्षी जिला। रांची देश में सबसे तेजी से विकास करने वाला आकांक्षी जिला बन गया है। नीति आयोग ने सितंबर की डेल्टा रैंकिंग जारी की है, जिसमें रांची देश भर में पहला स्थान प्राप्त किया है। गौरतलब है कि देश के 112 जिलों में आकांक्षी जिला के लिए तय सभी क्षेत्रों में रांची ने तेजी से विकास किया है। सबसे शानदार परफॉर्मेंस हेल्थ एंड न्यूट्रिशन के क्षेत्र में रहा है। अगस्त में जहां रांची को तिरपन पॉइंट नौ अंक मिले थे, वहीं सितंबर में रैंकिंग में जबरदस्त सुधार करते हुए जिले को सत्तर पॉइंट पाँच अंक हासिल हुए हैं। मौसम विभाग के अनुसार आज दिन में मौसम लगभग साफ रहेगा। आंशिक बादल छाए रहने की उम्मीद है। शाम में हवा थोड़ी तेज होने से लोगों को ठंड का एहसास होगा। वहीं रात में ओस गिरने की संभावना है। बता दें, सोमवार की सुबह शहर के बाहरी इलाकों में कोहरा भी दिखने को मिल सकता है। अगले तीन दिनों में शहर का न्यूनतम तापमान 16 डिग्री सेल्सियस से नीचे आने की संभावना है। झारखंड में दीपावली व छठ पर सिर्फ दो घंटे कर सकेंगे आतिशबाजी। दीपावली की रात आठ बजे से दस बजे तक ही आतिशबाजी कर सकेंगे। बता दें, झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद ने इसे लेकर आदेश जारी किया है। पार्षद के सदस्य सचिव वाई के दास ने जारी आदेश में कहा है कि झारखंड में दीपावली, छठ, क्रिसमस और नव वर्ष के दौरान मात्र दो घंटे तक ही पटाखे जलाए जा सकेंगे। छठ महापर्व के मौके पर सुबह छः बजे से आठ बजे तक पटाखे जलाए जा सकेंगे। वहीं परिषद द्वारा 125 डेसिबल ध्वनि सीमा के पटाखों की ही बिक्री की अनुमति दी गई है। नियम नहीं मानने पर कार्रवाई होगी। दो नवंबर को धनतेरस, शाम छः से सात बजकर संतावन मिनट तक पूजा मुहूर्त। दो नवंबर को धनतेरस है। इस दिन भगवान धन्वंतरी व लक्ष्मी गणेश की पूजा की जाती है। बता दें, पूजा का समय शाम छः से सात बजकर संतावन मिनट तक है। इस समय वृष लग्न है, जो पूजा के लिए सबसे सर्वोत्तम समय है। इस दिन सुबह आठ बजकर पैंतीस मिनट तक द्वादशी है। इसके बाद से त्रयोदशी लग रहा है, जो अगले दिन प्रातः सात बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। इस कारण से भक्तों को खरीदारी के लिए काफ़ी समय मिल रहा है। दुर्घटनाग्रस्त होने से बाल बाल बची स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस। दिल्ली से रांची आ रही आनंद विहार स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस दुर्घटनाग्रस्त होने से बाल बाल बच गई है। झारखंड के मुरी स्थित पॉइंट सेट में गड़बड़ी के कारण ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त होने से बच गई। इसके कारण करीब आधा घंटा तक ट्रेन मुरी स्टेशन पर रुकी रही। बताया गया कि रविवार को दिल्ली से रांची आ रही आनंद विहार स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस मुरी साउथ केबिन के समीप दुर्घटनाग्रस्त होने से बाल बाल बची। ट्रेन को तीन नंबर प्लेटफॉर्म पर जाना था, लेकिन पॉइंट सेट में गड़बड़ी के कारण यह दो नंबर पर जाने लगी।
हावड़ा से रांची के बीच चलेगी high speed Vande Bharat express. Howrah से रांची के बीच ट्रेन की यात्रा अब और सुखद होने जा रही है। भारतीय रेलवे की ओर से वंदे भारत एक्सप्रेस शुरू करने की योजना तैयार की गई है। ट्रेन हावड़ा से रांची के बीच की दूरी महज पाँच घंटों में तय कर लेगी। रेलवे ने यह जानकारी दी है। उम्मीद जताई जा रही है कि अगले वर्ष के मध्य तक हावड़ा रांची के बीच वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन शुरू हो जाएगा। लातेहार में बच्चा चोरी कर भाग रही महिला को ग्रामीणों ने पकड़ा। लातेहार जिला अंतर्गत डुडंगी गांव के पास ग्रामीणों ने बच्चा चोर महिला को पकड़ा, जिसने घर में शरण दिया था उसी के बच्चे को चुरा कर भाग गई थी महिला, लेकिन ग्रामीणों को इसकी भनक लगते ही डुडंगी गांव के पास पकड़ा। उसके बाद जो बातें सामने आई वो काफ़ी दिलचस्प थी। बता दें, ग्रामीणों ने इस महिला को पुलिस के हवाले कर दिया है। घर घर वैक्सीनेशन को तीन नवंबर को पीएम मोदी करेंगे समीक्षा। कोरोना वायरस के संक्रमण को हराने के लिए भारत सरकार ने तेजी से टीकाकरण का अभियान चला रखा है। बावजूद इसके कई जिले में अब तक भी टीकाकरण की रफ्तार बहुत धीमी है। झारखंड के कई जिले सहित देश के ऐसे ही 40 जिलों के जिला अधिकारियों के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन नवंबर को वैक्सीनेशन की समीक्षा करेंगे। इससे पहले सोमवार एक नवंबर को केंद्र सरकार घर घर दस्तक अभियान की शुरुआत करेगी, जिसके तहत स्वास्थ्यकर्मी घर घर जाकर लोगों को वैक्सीन लगाएंगे। झारखंड में शिशु मृत्यु दर में कमी 30 से घटकर 27 हुई। झारखंड में नौनिहाल तंदुरुस्त हुए हैं। राज्य में पिछले साल शिशुओं की जन्म से एक साल के भीतर होने वाली मौत की दर बढ़ गई थी। राहत की बात यह है कि अब इसमें हालात सुधरे हैं। अब राज्य में शिशु मृत्यु दर घटकर 30 से 27 हो गई है। इस मामले में झारखंड की स्थिति बेहतर है, क्योंकि अभी भी राष्ट्रीय स्तर पर यह दर 30 है। बता दें, देश में पिछले साल यह दर 32 थी। रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया द्वारा पिछले दिनों जारी सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम की रिपोर्ट में यह बातें सामने आई है। झारखंड में कोरोना के 10 नए केस मिले हैं, जो रांची जिला से 10 हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 108 है। भारत में 12,907 नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख बावन हज़ार पाँच सौ छियानवे है। छात्र संसद में युवाओं ने नेताओं को पढ़ाया पाठ। झारखंड विधानसभा के सेंट्रल हॉल में रविवार को आहूत छात्र संसद 2021 में जो नज़ारा देखने को मिला वो आमतौर पर झारखंड विधानसभा के सत्रों में देखने को नहीं मिलता है। युवाओं ने सार्थक मुद्दों पर बहस की, न कोई शोरगुल हुआ और न ही हंगामा। संसदीय कार्यप्रणाली की जानकारी लेने आए युवा जनप्रतिनिधियों को बड़ा सबक सिखा गए। विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो समेत अन्य वरिष्ठ नेताओं ने भी इसे स्वीकारा है।
कोरोना काल के महीनों बाद खुला रविवार का पहला बाजार में भीड़। कोरोना काल में महीनों से बंद रविवार का बाजार को राज्य सरकार की ओर से दीपावली और धनतेरस को देखते हुए सभी दुकानों को खोलने की अनुमति दे दी। बता दें, पहले रविवार के दिन दुकानदारों और ग्राहकों के लिए खुशी और राहत से भरी है। बता दें, दुकानदारों ने सुबह छह बजे से ही अपने दुकान सजा दिए, वहीं ग्राहकों की भीड़ बाजार में उमड़ पड़ी। सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर पुलिस अधिकारियों ने राष्ट्रीय एकता का लिया संकल्प। भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के मौके पर कांके रोड स्थित पुलिस लाइन में राष्ट्रीय एकता दिवस परेड का आयोजन किया गया। परेड में रांची पुलिस के आला अधिकारी से लेकर बड़ी संख्या में जवान शामिल हुए। एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने इस मौके पर पुलिसकर्मियों को राष्ट्रीय एकता व अखंडता बनाए रखने के लिए सभी पुलिस जवानों को संकल्प दिलाया। साथ ही परेड में शामिल होकर एसएसपी ने जवानों का हौसला भी बढ़ाया। पलामू में तिरपन करोड़ से शुरू पेयजल आपूर्ति योजना का बजट दो सौ चौंतीस करोड़ पहुंचा। मेदिनीनगर नगर निगम क्षेत्र अंतर्गत 35 वार्ड में एक लाख अंठावन हज़ार नौ सौ इकतालीस लोग निवास कर रहे हैं। यह आंकड़ा 2011 के सर्वे का है। इसके बावजूद भी अधिकांश लोगों को शुद्ध पेयजल नहीं मिल सका। बता दें, साल 2004 के बाद तेरह वर्ष गुजर गए, लेकिन पेयजल आपूर्ति योजना का सेकेंड फेज धरातल पर नहीं उतर सका। तिरपन करोड़ से शुरू योजना का बजट अब दो सौ चौंतीस करोड़ पहुंच गया है। हर वर्ष गर्मी शुरू होते शहरवासियों को पेयजल संकट सताने लगता है। इस वर्ष की भी यही कहानी रहेगी। दीपावली में पटाखों के धुएं से पोस्ट कोरोना मरीज को खतरा। दीपावली में पटाखों से इस बार सिर्फ ध्वनि प्रदूषण का ही डर नहीं है, बल्कि कोरोना की जंग जीत चुके लोगों को भी खतरा है। पटाखों के धुएं से सबसे अधिक सांस की समस्या होती है और कोरोना पीड़ित लोगों का पहले से ही सांस की समस्या रहती है। ऐसे में इस धुएं से और समस्या हो सकती है। बता दें, रिम्स के क्रिटिकल केयर के डॉक्टर जयप्रकाश बताते हैं कि धुएं से परेशानी बढ़ सकती है, इसलिए जरूरी है कि न सिर्फ पोस्ट कोविड मरीज बल्कि आम लोग भी धुएं के संपर्क में न आए और जहां तक संभव हो मास्क लगाकर ही दीपावली का भी आनंद ले। रजरप्पा मंदिर के आसपास गांवों के जंगली हाथियों का उत्पात जारी। पुलिस प्रशासन व वन विभाग द्वारा लाखों प्रयास के बावजूद विस्थापित गांव कोईहारा, भोचुंगडीह सहित अन्य ग्रामीण इलाकों में जंगली हाथी का आतंक थमने का नाम नहीं ले रहा। हाथियों का झुंड शाम ढलते ही जंगलों से निकलकर किसानों की खेत में लहलहाती फसल बर्बाद कर रहा है। बता दें, ग्रामीणों के अनुसार पिछले पाँच छः वर्षों से इस क्षेत्र के लोग हाथियों के खौफ में जी रहे हैं। बताते चले कि पिछले दो महीने से सीसीएल रजरप्पा क्षेत्र के विस्थापित गांव कोईहारा व रजरप्पा मंदिर के मुख्य मार्ग पर जनियामारा जंगल के समीप हाथियों के आतंक से आसपास के ग्रामीण काफी भयभीत हैं।
गुमला में उग्रवादी की गोली मारकर हत्या। गुमला के घाघरा थाना क्षेत्र के लवादाग गांव के पास जंगल से सटे एक आम पेड़ के नीचे कुख्यात जेजेएमपी के उग्रवादी प्लाटून कमांडर सुक्कर उरांव की गोली मारकर हत्या कर शनिवार की रात करीब 12 बजे कर दी गई है। घटना की सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए गुमला सदर अस्पताल भेज दिया है। घटना स्थल से पुलिस को 10 के करीब खोखा के साथ तीन मोबाइल व रुपए बरामद किए गए। टीएसपीसी के दो सदस्य गिरफ्तार। चतरा जिला पुलिस को प्रतिबंधित नक्सली संगठन टीएसपीसी के विरुद्ध एक और सफलता हाथ लगी है। पुलिस अधीक्षक राकेश रंजन को मिली सूचना के आधार पर पुलिस ने टीएसपीसी के रीजनल कमेटी के प्रमुख आक्रामक कंझू का दो सहयोगी को वॉकी टॉकी के साथ गिरफ्तार किया है। मामले की जानकारी पुलिस अधीक्षक राकेश रंजन ने कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता कर दी है। झारखंड के 2000 आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को नर्सरी से दी जाएगी शिक्षा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की अवधारणाओं को लागू करने के लिए राज्य के 2000 आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को नर्सरी से शिक्षा दी जाएगी। ये वैसे आंगनबाड़ी केंद्र हैं जो स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा संचालित स्कूलों के परिसर में हैं। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग पायलट प्रोजेक्ट के रूप में इसे शुरू करने की तैयारी कर रहा है। इस पर महिला एवं बाल विकास विभाग से भी सहमति ली जाएगी। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति में वर्तमान दस प्लस दो की स्कूली व्यवस्था की जगह तीन से अठारह वर्ष के सभी बच्चों के लिए पाठ्यचर्या और शिक्षण के ढांचे को पाँच प्लस तीन प्लस चार की एक नई व्यवस्था में बदलने पर जोर दिया गया है। छठ घाटों पर जिला प्रशासन के साथ एनडीआरएफ के जवान भी तैनात होंगे। राज्य के बड़े छठ घाटों पर जिला प्रशासन की टीम के साथ राष्ट्रीय आपदा मोचन बल के जवान तैनात होंगे ताकि किसी भी विषम परिस्थिति में तुरंत रेस्क्यू चलाया जा सके। बता दें, प्रमुख डैम, नदी व तालाब जहां अत्यधिक भीड़ जुटने की संभावना बनी रहती है, वहां विशेष सुरक्षा के इंतजाम होंगे। छठ पूजा समितियों के साथ मिलकर जिला प्रशासन व एनडीआरएफ के अधिकारी खतरनाक घाटों को चिन्हित करेंगे। झारखंड में जल्द होगा फिल्म सिटी का निर्माण। मंत्री आज़ादी के अमृत महोत्सव पर आयोजित झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का उद्घाटन करते हुए कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा मामले के मंत्री हफीजुल हसन ने शनिवार को कहा कि झारखंड में फिल्म सिटी के निर्माण के लिए वह हर संभव प्रयास करेंगे। यहाँ की कला, संस्कृति और खेल के विकास के लिए वह प्रतिबद्ध हैं। जब कंबोडिया से पहुंचे गुरुजी कुमारन स्वामी ने अपने खर्च पर फिल्म सिटी बनाने का प्रस्ताव दिया तो उसे मंत्री ने मंच पर ही स्वीकार कर लिया। कहा कि इस पर शीघ्र आवश्यक कार्रवाई होगी।
देवघर में सोने और चांदी के सिक्के की होगी बिक्री। धनतेरस को लेकर देवघर का बाबा मंदिर प्रशासन अपनी तैयारी पूरी कर ली है। धनतेरस के शुभ अवसर पर बाबा मंदिर काउंटर से सोने और चांदी के सिक्के की बिक्री होगी। साथ ही बाबा बैद्यनाथ की तस्वीर भी बिकेगी। वहीं दूसरी ओर धनतेरस को लेकर देवघर का बाजार भी सज धज कर तैयार हो गया है। बता दें, मंदिर प्रशासन से मिली जानकारी के अनुसार धनतेरस को लेकर सोना चांदी समेत बाबा मंदिर के तस्वीर की बिक्री की जाएगी। सोना का सिक्का पाँच ग्राम का तीस हजार और दो ग्राम सोना का सिक्का बारह हजार, वहीं दस ग्राम चांदी का सिक्का एक हजार, पाँच ग्राम चांदी के सिक्का पाँच सौ रुपये में बेचे जाएंगे। रांची में दो सौ सड़सठ पदों पर भर्ती। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन झारखंड के तहत स्वास्थ्य समिति रांची के संविदा के आधार पर करीब दो सौ सड़सठ पदों पर बहाली निकाली गई है, जिसमें ANF, staff nurse, lab technician, प्रखंड डाटा प्रबंधक, काउंटर फार्मासिस्ट सहित अन्य पदों पर एक साल के लिए बहाली की जाएगी। बता दें, आवेदकों को आवेदन डाक, स्पीड पोस्ट अथवा ईमेल के माध्यम से भेजना है। कांग्रेस का आज से शुरू होगा सदस्यता अभियान। झारखंड प्रदेश कांग्रेस का सदस्यता अभियान कार्यक्रम सोमवार एक नवंबर से शुरू होगा। बता दें, पुराना विधानसभा सभागार में दोपहर दो बजे कांग्रेस सदस्यता अभियान का शुभारंभ किया जाएगा। पार्टी ने पंद्रह लाख नए सदस्य बनाने का लक्ष्य तय किया है। इकतीस मार्च 2022 तक लगातार सदस्यता अभियान चलाकर नए सदस्य बनाए जाएंगे। बता दें, पार्टी ने सभी वर्गों से सदस्य बनने का लक्ष्य रखा है। धन्यवाद।